So Hello My Beautiful Souls, Welcome to My Channel People Terrors, So Guys, कैसे वाप सब लोग, I hope आप सब लोग अच्छे होगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे, So Guys, आज मैं आपके लिए रिडिंग लेकर आगे हो Guys, आपके डेस्टिनी में किया लिखा है, आपके भागे में किया लिखा है Guys, and also Guys, ये थोड़ी स excited होने वाली है आपके लिए रिडिंग, तो Guys, आपको आज ये ही नहीं पिक करना है, ठीक है, आपको ये पिक करना है, First Pile अगर आप वान नमबर पिक कर रहे हो न, तो अगर आपकी आपकी आईज गाईज ब्लाक है न, ब्लाक ये लाइट ब्राउन शेड, डार्क ब्राउन आपकी आईज का है, तो Guys, आप First Pile पिक कर लिजएगा, ओकी, आज ये आज ये आईज के उपर होगी, आप अपने पहले मिरर के आगे जाकर, या कहीं से भी आप अपने फोन में, या कहीं से मिरर में ही देख लिजए, ठीक है, बट धूप के सामने रहना, ओकी, जैसे सन ल या फिर गाईज जो आपका जो अंदर का जो आईज का रेटेना होता है, तो अगर वो ब्लैक है, या फिर गाईज डार्क ब्राउन है, तो Guys, आप First Pile पिक कर लिजएगा, और अगर आप Second Pile पिक करना चाहते हो, तो Guys, First Pile के लिए वैसे ये भी option है, आप ये ने यांग पिक कर लिए होगी, तो आप Second Pile पिक कर लिजए ठीक है, तो यहाँ पे है The Thinking Man, So Second Pile आपके लिए होगी, So Guys, सबसे पहली, दोबारा फिल से सुन लेजी, Guys, Introduction इसलिए मैं बनाते हूँ कि आप इसमें को important अगर आपको मैंने बात बताने हो, तो वहाँ आप यहाँ पे बताते हो, मैं आपको, So First Pile अगर आपका पिक करना चाहते हो, तो अगर आपकी आपकी आइस का शेड है, Guys, Black and Dark Brown, Okay, तो आप First Pile पिक कर लेजेगा, ठीक है, And Second है, Guys, अगर आपका आपका आइस का शेड है, Guys, Light Brown color, and Also Guys, Gray and Also, Third है, Guys, Blue color, कभी-कभी Blue भी होता है, ठीक है, Light Brown, Gray and Blue, Okay, So आप Second Pile पिक कर लेजेगा, जो आपकी आइस का ओरिजनल कलर है, जाला था तो Black ही होता है, ठीक है, सभी Brown and Gray and Blue, ठीक है, So ये Shades आजाते हैं, बाकी, Guys, और तो मैंने Shades देखे नहीं कभी, ठीक है, So of course, तीनों ही, दोनों ही Piles है, ये, दो Shades यहाँ है, Three Shades रहाँ है, Guys, तो पिक कर लेजे अपनी Pile, ये मैं लगा दूँगी, जूम पे, ठीक है, आपको अगर Numbers पिक करने हैं, वो आपको पिक कर सकते हो, दोनों ही, तीनों ही Options आपके सामने हैं, तो आपको कैसे पिक करना है, So start कर लेते हैं, First Pile से, आज इंट्रो थोड़ इसी बड़ी होगी, Because of this, कि आपको मैंने समझाना था, कि आपको कैसे Pile पिक कतने हैं, आपके लिए, ठीक है, So First Pile, अगर आपने अपने लिए One Number पिक किया है, यहां आपकी Eyes का Color है Black, और अलसो Dark Brown Shade, तो आपके लिए देख लेते हैं, आपका भाग्ये क्या लेकर आ रहा है, ठीक है, आपकी Destiny में क्या लिखा है, तो यहां पी है Yin and Yang, और अलसो 22 Number है, यहां पी, तो यहां पे मुझे Life में Love की उपर Based होगी, ठीक है, यह Destiny आपकी, प्यार बहुत Important रहेगा आपको देना और आपको मिलेगा भी, ओके, Give and Receive, Balance में होता हुआ दिखेगा, ठीक है, यहां पे यह नहीं Yang है, Balance का ही Sign है, यह Water and Fire Energies आपकी अंदर हो सकते हैं, मतलों आप Emotional भी हो, आप लोग बहुत ज जाते हो हर एक काम करने के लिए, and also guys, बहुत जाते हैं, cleverness नहीं है, इतनी ठीक है, प्यार की उपर जाता बेस्ट हो आप लो, आपको लगते हैं, Yes, Love is Important in Our Life, and Love guys, Love की बेस्ट, Love की उपर ही बेस्ट आपकी लाइफ चलेगी, इस lifetime है, उसमें आपको, आपकी आगे guys, जो आप की, numerology के accordingly, आपकी, of course guys, आपकी कुंडली के accordingly, आप वो भी चेक करवा सकते हूं, मैं वो भी चेक करती हूं, बट उसके थोड़े से प्राइस अलग होंगे, ठीक है, उस तैरों के साथ, अगर आप astrology करवाना चाहते हो, मुझसे, तो उसके प्राइस अलग होंगे, okay, so guys, यहाँ पर मुझे जो दिख रहे हैं आपकी life balance में बनाके, आपको चलना पड़ेगा, अगर आप imbalance हुए न कभी, तो आपको balance करना ही पड़ेगा आपकी life में, ठीक है, आपकी अभी देख लेते, और क्या आते है, destiny में आपकी, ठीक है, so सबसे पहले नीचे bottom से guys, मुझे death दिखा है, यहाँ पर है sun card, ठीक है, so मुझे दो cards दिखे हैं, तो guys, कुछ ना, कुछ, मुझे जैसे होता है न, कुछ end हो गया, उससे आप emotional हुए, and कुछ new start हो गया, उसके साथ ही, तो आप happy हो गये, so यह सब चीज़ें आपकी life में चलेंगी, ठीक है, इस lifetime में, so something ending in your life, and also guys, कुछ new beginnings भी आएंगी आपकी life में, okay, so, यह सब चीज़ें guys, आपको देखने को मिलेंगी इस lifetime में, and प्यार guys, बहुत important होगा, चाहे वो आप इपने बच्चों से कर रहे हो, चाहे अगर unmarried हो, आपको बच्पन में प्यार मिल रहे है, प्यार के उपर waste guys, आपकी life आप यंग हो चुके हो, ठीक है, आपकी life में प्यार लोग आ रहे हैं, आपको प्यार करने के लिए, आप भी दे रहे हो, ठीक है, यह सब चीज़ें इस lifetime में आपके होगी, बाकी tarot के थू देख लेते हैं, वो आपको क्या बताना चाहते हैं, okay, two of swords हैं यहां पर, okay, and यहां four of wands, okay, ace of wands, जो मैंने बोला, nine of swords, okay, so आप लोग गईस fire sign, दो कार्ड़ आ चाहते हैं, six of cups and three of swords, see this, wow, guys, जो मैंने बोला हैं, वो आ रहा है, यहां पर, इसलिए मैं happy हो रहे हूँ, कि yes, वो चीज़े होते हुए दिख रहे हैं, hangman, ठीक है, struckness, okay, बहुत सारे कार्ड़ है यहां पी, word and magician manifestation techniques आपकी अच्छी हो सकते हैं, आपको manifestations आती होंगी, कैसे कतनी है, ठीक है, last one is, okay, ठीक है जी, the knight of pentacles, bottom of the deck is queen of pens, and middle nurse is harophant की हैं, गईस, तू, आप लोग Taurus sign हो सकते हैं, आपका Taurus वर्गो Capricorn हो सकते हैं, ठीक है, आप लोग Fire sign के, so guys, आप लोग मुझे यहां पे Taurus sign के देख रहे हो, आपकी विश्वराशी हो सकते हैं, second number वाली ठीक है, यहां आप Cancer score पे Pisces sign के हो सकते हो, यह Taurus वर्गो Capricorn, and Aries Lewis, एस यहां पे सभी ठीक है, सभी signs आचुके हैं, कब Skycard आए है, तो Pisces sign आचुका है, यहां पे important, ठीक है, Taurus आचुका है, यहां पे important, बागी कोई major अरकाना जाला नहीं है, आपकी reading में, and यहां पे guys, यहां पे मुझे ऐसा लगए, यहां पे मैंने आपको जो बोला न, आपकी life map आपको balance बना क चलना पड़ेगा, तो वो यह भी हो सकता है, कि आपकी life में, आपके पास options भी आए, ठीक है, दो-दो options आपके पास आजाए, ठीक है, यह सब चीज़े मुझे दिख रहे हैं, यहां पे, options आपकी life में दिख रहे हैं, two of swords, three of swords, दोनों ही आए हैं, okay, तो यहां पे मैंने जो आपको कहा ना, love, love is important in your life, guys, यहां पे three of swords आचुके हैं, soulmates आचुके हैं, marriage आचुकी है, दो cards है, marriage दिखा रहा है, government job दिख रही है, यहां पे आपके भाग्य में, अभी तक अगर नहीं मिलिए, वो मुझे, मैं आपको कुनली से ही बता सकते हूं, ठीक है, आपकी कुनली मे अगर आपके, अगर मैं आपको बता दू कि यहस, आपके person के साथ, तो आपका relation बहुत अच्छा रहेगा, बहुत अच्छा होगा, ठीक है, आपका future बहुत अच्छा, बट आपके नवामशा या फिर आपके birth chart में, 7th house में केतू है, तो आपके person के साथ, थोड़ी से आपकी separations रहेंगी, ज़रूर यह सब चीजे में आपको बता सकते हो, बागी आपके हाथों में है, ठीक है, आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है, कि आप ऐसे ही रहना पसंद करते हो, तो आपके लिए beneficial ही होगा, ठीक है, आपको लगता है, कि यस मुझे इतना किसी से ज़ा तो यहाँ पर है गईज, चुवफ सौर्स, ऑप्शन, ठीक है, आपके बास ना हर टाइम, लाइफ में गईज, हर एक सिचुेशन में आपके सपास ऑप्शन रहेंगी ही रहेंगी ओके and also आपको heartbreak भी होगा एक बार ठेक है इस life time में अगर हो चुक है तो guys वो ठीक है या फिर guys यह हो सकता है कुछ लोगों के साथ आप लोग का दिल तूटता ही रहता है आप एक relationship आते हो वो आपको hurt कर देता है and then दूसरे में वो आपको hurt करके चला जाता है ऐसा कुछ हो सकता है ठीक है तो आपको इस चीज को heal करना पड़ेगा वो कैसे कर सकते हो आप अपने आपको heal करिए अपने आप से self love करिए थोड़ा ठीक है so that आप अपने worth को increase कर पाओ अपने mind में ही ठीक है ऐसा नहीं कि आप कुछ कर रहे हो पैसा कमा रहे हो यह यह वो ठीक है वैसे worth अपकी होगी नो आप अपनी आँखों में भी अपनी अगर worth भढ़ाना चाहते हो तो कुछ कर सकते हो अपनी life में ठीक है like queen of pentacles के पास अप कुछ है इसके पास money है यह motherly caring nature है इसका ठीक है of course तो आप ऐसे ही अगर आपका है guys आपके mind में अगर आपको लगते है कि आप ऐसे ही हो तो guys यह आपके लिए pile है ठीक है see this यहाँ पे है heroffant वाव guys awesome guys cards देख लिए आप wheel of fortune वाव justice and चारो ही चारो major कानाज आप देख सकते हो guys मैं आपको दिखा दू और राम से पूरे से heroffant है wheel of fortune है justice है magician है तो guys यहाँ पे कम ही किस चीज की है मतलब आपके अंदर ये चीजें शुपी हुई है ठीक है रास है आपके अंदर ये सब चीजें आप किसी को बताते भी नहीं हो कभी-कभी मुझे तो ऐसे लगते है कुछ चीजे तो आपको खुद को नहीं पता कि आप ये सब चीजे कर सकते हो आप एक lawyer बन सकते हो आप कानून के साब से मतलब जैसे होता है नि law से related work आपकी हाथों में हो सकता है आप कर सकते हो आप capable हो इतने आपको आप justice lover आपको सच बोलना पसंद होगा इस lifetime में ठीक है सच ही बोलोगी आप लोग या अगर कोई जूट बोल रहा है उसको पकड़ लोग एक दम से ठीक है यहाँ पे है magicion magicion आपको manifestation techniques करना सिखाता है manifest कैसे करना है आपको यह सिखाता है आपके अंदर यह मलब आपके अंदर यह हो सकते है कि आप manifesture बन जाओ ठीक है बड़े manifesture big level पर manifestations करना है लोग अपनी life में destiny ने ही ऐसा लिखा हुआ है destiny में ऐसा लिखा हुआ है अगर यह सब चीज़े आप नहीं करना चाहते हो में तो आपकी रातों के नहीं रूट जाएगी ठीक है अगर आप बहुत balance ना कर पाए अपने राजिस को ठीक है so balance यहाँ पर important देख रहा है यहाँ पर balance आपको करना ही पड़ेगा आपके इस lifetime में अवेकनिंग जरूर होगी अवेकनिंग आपकी होती ही रहेगी ठीक है so guys देख लिए जिए tarot के थूरू से इतने जादा आपके लिए messages आ रहे है न मुझे अभी भी आ रहे है कि यहाँ आपकी life में soulmate आ रहे है ठीक है soulmate इस lifetime में आपके रहेंगी soul family भी आपकी हो सकती है जो person आपकी life में आएंगे वो guys आपके soulmate होगी आपकी शादी इनसे हो सकती है marriage आपको tension लेने के जुरूरत नहीं है lifetime में आपके marriage है ठीक है ऐसा नहीं कि आपकी शादी नहीं होगी किसी से ठीक है so शादी होकर ही रहेगी शादी होनी ही है आपकी ठीक है so यहाँ पर यह सब चीज़ी देख रही है ठीक है slow speed में guys मुझे ऐसे लगे शनी का आपकी उपर परवाव है ठीक है शनी आपके life में थोड़ी से रुकावटे लेकर आएंगे ठीक है अगर आपको लगता है कि आपकी शनी की साड़े साथ ही चल रही है ढहिया चल रही है या फिर गई शनी आपके लिए बहुत important होसते है शनी देवची ठीक है आपको यह saturation sign है जो आपकी थोड़ से लेक जैसे आपको one year में वो काम कर लेना जैवट वो ही चीज आप देड़ साल में दो साल में complete कर रहे हो ऐसा कुछ हो सकता है या आपके आपको मिल ही लेट चीज रही है ठीक है आप deserve करते हो अभी वट आपको मिल 6 महीने के बाद एक साल के बाद रही है वो चीज ठीक है wisdom है यहाँ पे hierofant again आ चुक है आप बहुत ज़रा educated हो सकते हो इस lifetime में study बहुत अच्छे level की करोगे अगर ऐसा नहीं है कि degrees ले लिए आपने ठीक है अगर degrees भी हो सकते है post graduation, graduation, PhD तक कर ली study ठीक है अगर यह नहीं तो guys यह हो सकते है आप teacher हो सकते हो ठीक है आप लोगों को lessons learn कर वाओगे ठीक है आपको पता होगा कि life का सार क्या है आपको कैसे life में जीना है ठीक है यहाँ पे फिल से foundation and achievements आ चुक है four of wands का ही card है यह आपकी life में family तो यहाँ पे दिख रही है मुझे यहाँ पे ओकी आप यह भी हो सकते है आप जैसे होता है ने शादियां करवाने वाले matrimony वाले आपको ऐसी app बना सकते है आप ऐसा कुछ काम कर सकते है जिसमें marriage से related आप लोग कुछ बताओ ठीक है यहाँ जैसे होते है कि बड़े-बड़े matrimonials होते है ठीक है आप सोती है वो आप बना सकते है यह उसमें आप कुछ ऐसा हो सकते है उससे related कुछ ऐसा आपकी life में होगा जरूर so destiny है यहाँ पे guys wheel of fortune आपको मैंने दिखाया था भी ठीक है bottom से so यहाँ पे भगवान जी ने बहुत कुछ आपकी किस्मत में लिखा है ठीक है उपर से ही बहुत चीज़े आपके लिए decision है आप चाहे उनको जितना मज़िव आपको नहीं दी जाएंगी तब तक जब तक आपकी timing नहीं आ जाती है right time आपके लिए नहीं आ जाता वो चीज़ का discontent and boredom आपको ये भी बोला जारे आप अगर discontent आप इस lifetime में कुछ time जैसे होता है अकेले रहना ठीक है कुछ time ऐसा feel करना कि येस मैं bored हो रहा हूं अपनी life से मैं क्या करूं अपनी life में आप discontent feel कर रहे हो ठीक है आप किस से इतने सारे लोगों के होते हुए भी आपको अकेला पन महसूस हो वो सब चीज़े यहाँ पे दिख रहे है ठीक है इन सब चीज़े आप also यहाँ पे मुझे एक और message है कि आप traditional family को belong करते होंगे ठीक है traditional मतलब कैसे भगवान को मानने वाले पूझा पार्ट करना ठीक है and family में हर एक रिती रिवास को बनाया जाना ठीक है also temptations okay so यहाँ पे last one is crown chakra वाव guys मैं आपको बता दूँ आप बगवादे manifestor बनने वाले हो ठीक है अगर आपकी eyes dark brown and black color की है ठीक है सभी के सभी से resonate भी हो सकते हो नहीं भी guys इससे general readings होगी पिन उपन माइं और अगर हो रही है तो बहुत अच्छी बात है comment section में जरूर बताना मुझे कैसी लगी आपको reading okay and also अगर आपको personal reading book करवाने तो आप मुझे dm कर सकते हो instagram के उपर link description में instagram का time stamps के just उपर ठीक है या about section and follow करके मुझे वहाँ पे आप dm कर देना अगर आपको reading चाहिए so bottom of the deck is positive moment forward so guys आपकी life में positive moment आ रही है ठीक है आपनी life में आगे पड़ते हुए दिख रहे हो मतलब ऐसा है कि आपको growth चाहिए अपनी life में lifetime के लिए आपको growth चाहिए ही चाहिए आपको ऐसा है कि मुझे grow करना ही करना है अपनी life में ठीक है so temptations यहाँ पे दिख रही है guys मुझे ऐसा लगता है कि yes आपको मैं जतनी information दे पाऊं देती रहूं ठीक है because यहाँ पे मैं आपको एक बात पताना चाहिए कुछ लोग को होता है कि उनको cards जादा देखने पसंद होता है कि yes वो card देख लिए है वो shuffle कर लिए ऐसा कर लिए वैसा नहीं guys ऐसा नहीं होना चाहिए हम जतना time एक ही card deck को shuffle करके हम आपको information दे दे वही बहुत है आपके लिए because मुझे लगता है कि yes जादा cards सिखाना उसमें तो time साथ उसी में चला जाएगा ठीक है उससे जादा अच्छा ये है कि आपको 2-3 deck से ही 4 deck से ही आपको मेरे पस बहुत सारे decks हैं बट मैं 4-5 deck ही उसकती हूँ जादा से जादा ठीक है बट आपको messages convey करती हूँ कि yes आपके लिए important message है चाहिए मैं 1 deck से 8 मिंट लगा लेती हूँ आपके लिए चाहिए 10 मिंट लगा लूँ ठीक है बट आपको right information पहँच जानी चाहिए जो आपसे resonate होती है उसको ही लिया कीजे ठीक है ये मैंने आपको बताना था और बता दिया है temptations इस lifetime में ये हो सकता है कि आप किसी चीज की जैसे हो जाता है आदी हो गए है ठीक है वो सब चीजों से आपको दूर रहना होगा किसी चीज की addiction नहीं पाल नहीं है ठीक है आपको ये आपको बोला जा रहा है हो सकती है आपको addiction वाले और वो हो जाए तो वो यही दिखाता है कि यह आपका crown chakra open है थर्ड आई chakra आपका open है ठीक है क्वान येन compassion release judgments about yourself and others and focus on the love and light that is within everywhere so आपको बोला जरे release कर दीजे judgments चो भी आपने अपने लिए बनाई हुई है या दूसरों के लिए ठीक है इस lifetime में आपको judgments नहीं रखनी है ठीक है जजज नहीं करना है किसी को ठीक है आप पहले अपने उपर देखो कहते हैं पांच उंगलों में से ही अगर हम किसी के और इशारा कर रहे है तो इसके और तो ही ही होती है तो guys चार तो अपनी तरफ ही होती है ठीक है तो अफकॉस रलीज कर दीजे judgments को ठीक है और फोकस करें guys love के उपर light के उपर that is within everywhere so guys everyone so guys हर किसी में होती है वो ठीक है so guys इस lifetime में आपको money की कोई कमी नहीं होगी भगवान मा लक्षमी guys आपको पैसा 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 देंगी ठीक है आपको money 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 आपको कभी tension नहीं होगी money के बारे में bright future होगा guys आपका लक्षमी मा आपको ये आशिरवाद देनी है कि yes stop worrying worry मत करो tension मत लो everything is going to be fine so हर एक चीज अच्छे से होगी आपके लिए हर एक चीज everything is going to be fine guys okay wow guys मैंने आपको क्या बोल आप teacher बन सकते हो ठीक है so यहाँ पर वही आ चुक है guiding children you are good as helping counseling and healing children use your skills to help children now so guys आपको बोला जारे कि आप good हो help करने में ठीक है counseling करने में and heal करने में बच्चों को so आपको क्या करना है use करिए अपनी skills को so that आप help कर पाओ guys children की ठीक है so that you can help in the future of children मतलब बच्चों की आप help कर पाओ ठीक है so आपको यही बोला जा रहा है so आपने लिए sacred space बनाना आपके लिए बोला जारे इस lifetime में आपके destiny में है कि आप अपने लिए कोई नो कोई sacred space बना ही लोगे इस lifetime में and यहां पर मुझे candle magic भी दिख रहा है आप अपने लिए candle magic भी कर सकते है या करवा सकते है किसी से manifestations ऐसे ही कर सकते है आपको बोला जारे create करें अपने लिए altar और वहां पर visit करें उस powerful place पे ठीक है connect करने के लिए divine के साथ ठीक है आपके लिए यही messages आएं गाईस मुझे अभी अगर आपको reading पसंद आए हो तो like कर देना reading को और आपके लिए 5, 4, 10 numbers important हो सकते है 8 number is also important for you 22, 15, 6 number so guys like this and also subscribe to my channel bell icon को दबादे ना guys and also share भी कर सकते हो अपनी इस reading को so guys अभी के लिए इतने हार महादे रादे रादे बाई अगर personal reading book करवाने तो guys मुझे आप DM कर सकते हो okay so bye so hello my beautiful souls welcome to my channel people there so guys कैसे हो आप सब लोग I hope आप सब लोग अच्छे होगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे so good morning everyone so guys आश मैं आपके लिडिंग लिख रागा guys आपकी destiny में क्या लिखा है आपके भागे में क्या लिखा है आपको अपनी eyes का color pick करना है guys वैसे आपको मैंने दो options और भी दे रखे हैं अगर आपको two number आपको option pick करने है तो आप pick कर सकते हो अगर आपको thinking man pick करना है तो pick कर सकते हो guys आपको okay बागे guys आप detail में intro सुन लेजिए ठीक है आपको intro में सब कुछ पता चल जाएगा okay so guys अगर आपने इस पाल को pick करना है अगर आपकी आइस का color light brown shade है या फिर blue है या फिर guys gray shade यो जो भी आप कहते हो ठीक है gray ही होगा so guys अगर आपकी ये आइस का color है तो आपके लिए second pile है okay ये three shades है मैंने second pile के लिए ठीक है first pile में black and अगर आपके dark brown eye की color है ठीक है eyes का so guys आप first pile pick कर लिजिएगा ठीक है अगर आप second pile pick करना है तो आपकी eyes का color ये तीन eyes की colors में से होना चाहिए ठीक है so second pile देख लेते है guys अगर आपने thinking man को आपको भी intuitively pick कर लिया है तो guys देख लेते हैं आपकी destiny में क्या लिखा है आपके भागी में क्या लिखा है ठीक है the thinking man है guys यहां पी सबसे पहला message जो भी मुझे यहां पे मिला है इसके accordingly guys मुझे लग रहा है कि आप लोग बहुत ज़रा overthinker होगे ठीक है इस lifetime में मतलब ज़्यादा मतलब जैसे कितने deep में सोचना वो आपकी एक मतलब अच्छी बात भी है बट आपकी बुरी habit भी है bad habit भी हो सकती है कि आप बहुत deep चले जाते हो सोचने सोचने आप tired feel करने लग जाते हो उस चीज के वजह से ठीक है and also आप overthinking करने लग जाते हो जिसकी वजह से आपका mind कहीं और नहीं लगता है ठीक है and also आपका सरदर्दून लग जाता है इस वजह से यह सब situations आती होंगी अगर आप एक overthinker हो ठीक है आप overthinking लग भी रहे हो यहां से so guys यहाँ पर अगर यह बात नहीं है अगर आप से यह match हो तो बहुत अच्छी बात है आपके लिए यही पाइल है अगर आप से यह possibility match नहीं हो यह तो guys second possibility है आपको यहां तो jewelry पसंद हो सकती है यहां फिरे जवारा यह सब चीज़े आपको यहां तो बहुत ज़रा attract करती होंगी वैस्तो आजकल के time में ऐसा कोई नहीं है जिसको यह सब चीज़े attract ना करे ठीक है बट यह ऐसा हो सकता है कि आपकी collection कुछ different ही हो आप fashion designer हो सकते हो इस lifetime में ठीक है fashion designing का आपका passion हो सकता है या आपको designer कपड़े cloths पहना चाहे आपके पास इतने पैसे नहीं है बट आप उसकी copy ज़रूर खरीदते हो ठीक है ऐसा कुछ हो सकता है आपकी life में I don't know why बट मुझे ऐसे messages क्यों आ रहे है पहले कभी भी मैंने मैं इतनी देज से tarot readings करूँ कभी मुझे ये message नहीं मिला है ठीक है so यहाँ पी आप fashion designer हो सकते हो या फिर guys ऐसा लग रहे है कि आपकी life में कोई एक person होगा या फिर बहुत सारे persons होगे जो आपको खोने से डरेंगे ठीक है आपको and वो लोगों को आपकी एहमियत पता होगी but आपको अपने बारे में इतना ज़रा नहीं पता होगा जतना दूसरे लोगों को आपकी एहमियत पता होगी ठीक है so guys यहाँ से यही दिख रहे and आपके लिए 10 number important हो सकते है 1 number, 4 number, 6 number, 46 number यह numbers आपके लिए important हो सकते हैं guys so guys देख लेते हैं टैरो के थूँ आपको universe क्या बताना चाहती है मैंने आपको वैसे बता दिया है ठीक है यह eyes वले कैसे हो सकते है so पहला card ही guys devil आ चुका है okay इसका meaning चुलो मैं बात में ही पताती हूँ पहले shuffle कर ले cards को के so अच्छे से बात में मैं दे पाऊंगे आपको reply okay 8 of wands, nice 8 of swords, nice guys 8 of swords and 8 of wands, दोनों ही आए हैं 4 of pentacles 7 of cups okay 8 of pentacles and last one is death card so bottom of the deck is 3 of cups and middle energy is क्या है the high priestess so guys पहली बात मुझे जो चीज दिखरी है मुझे यहां पी यहां पे devil है, devil guys अगर इसको positive way में लेकर जाएं तो guys अच्छा माना जाता है आप बहुत अपने काम को passion के साथ करते हो ठीक है यह सब चीज़ें यहां से देखी जा सकती है अगर guys इसको negative way में लिया जाए इसको negative मान लिया जाए कार्ड को तो guys यहां से यही दिख रहा है कि कुछ न कुछ तो कुछ न कुछ तो guys यहां पे negative thoughts आपके mind में हो ठीक है है या guys हो सकते है विकॉस यहां पे यह person भी बहुत ज़र overthink कर रहा है यह भी overthink कर ही होता है overthinking की ही निशानी है कि आपके किसी चीज के बढ़े में बार बार सोच रहे हो ठीक है वो सब चीज़े यहां से दिख रही है temperance है यहां पे of course आपको बोला जा रहा है कि yes आपको patience रखवाया जाएगा patience involved होगा guys आपकी life में ठीक है कुछ भी आपको मिलना भी है उसके लिए आपको patience रखना ही पड़ता होगा ठीक है patient रहना पड़ता होगा and आपको messages calls receive बहुत रहा होंगे इस lifetime है but yes आपको उसी message call को reply देना है जो आपको लगता है कि yes it's important for me कि इसको reply देना चाहिए यह इनको reply देना चाहिए और also guys eight of swords है जहाँ पे जो आपको बता रहे हैं कि आपकी life में आपकी बहुत साथी चीजों में struck रहोगे तो guys उसमें से आपको बहार निकलना ही पड़ेगा so उससे बहार निकलने के लिए आपको क्या बतना पड़ेगा guys आपकी life में new beginnings आएंगी आपकी life में आपको बहुत सारी situations को छोड़कर आगे भड़ना पड़ेगा ठीक है मुझे ऐसा लगए कि yes इस situation से निकलने के लिए आपकी स्टक्नेस से situation से निकलने के लिए आपकी थोड़ सी money मतलब जैसे आप meditation के लिए meditation सेंटर में कहीं पर जाएं ठीक है योगा सेंटर में जाएं या योगा की ट्रेनिंग लिए ऐसा कुछ हो सकता है ठीक है आप इसके ऊपर सोड़ा खर्च कर सकते हो उसके वज़े से आपको लगए कि yes इसमें ऐसे ही आएगा आपकी डिफरेंस ठीक है बागी मैं आपको बता दूँ आप घर पर ही बैठ कर अगर अब स्ट्रक फील करते हो अपनी लाइफ में बहुत ज़रा आपको चीजों को सुलजाने की टेकनीक अगर नहीं आती है तो आप उल जाते हो ठीक है तो अफकोस आपको बोला जारे आपकी लाइफ में बहुत सरी ऑप्शन्स रहेंगी आपके सामने ठीक है ऑप्शन्स का बंडार रहेगा आपके सामने ठीक है कुछ ऑप्शन्स आपके लिए गलत होंगी बुरी होंगी कुछ चीजें आपके लिए बहुत अच्छी होंगी ठीक है आपको उन चीजों में से focus करके आपको उसके उपर अपने intuition का इस्तेमाल करके guys intuition को use करके उसके बाद चीज को pick करना है किसी option को अगर आपको pick करना है ठीक है बहुत hard working nature भी दिख रहे हैं इस lifetime में guys बहुत hard work करते हुए दिख रहे हो आप अपने life में ठीक है hard working nature आपका है okay and death card है of course guys यहाँ पर यही दिख रहे है कि आपकी life में transformation, change, बार बार change आपकी life में यह दिख रहे है celebration भी आप लोग करते हुए दिख रहे हो मुझे यहाँ पर celebrate करते हुए दिख रहे हो किसना किसी चीज को अपने life में celebration यहाँ पर अपको है universe आपको हर एक चीज प्रवाइट करेगी बट थोड़े patience के साथ universe एक दम से आपको चीज़े नहीं देने वाली है उनको जो लगेगा जब लगेगा तब ही देंगे devil guys आपको यही बता रहे है कि आप अपनी life में negativity को दूर करिएगा ठेक है जारा overthinking मत करेगा दिमाग ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं है यहां पर उससे आपका दिमाग ही घज़ोगा ठीक है फालतों की चीज़ों में सोच सोच कर बार बार ठीक है यहां पर यह दिख रहा है यहां पर यहां पर यहां है गाईज न्यू बीगिनिंग पो बहुत जारा टाइम के बाद ही एक आड़ा है बहुत टाइम के बाद मैंने देखा इस काड को सो यहां पर फोल की एनर्जी जाचोगे आपके लिए Scorpio Signs, Sagittarius, Capricorn, Pisces चार major arcanas है यहां पर आपके लिए आपके लिए सो यह आपके हो सकते हैं Sun, Moon, Rising and North Node में आपके लिए Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Capricorn, Aries, Sagittarius सभी science important है ओके सो यहां पर पेशेंस सीरेस पेशेंस मैंने आपको क्या बोला रखना ही पड़ेगा गैस, patience थो, ठीक है patience यहां पे required है patience के बिना कोई भी काम आपका नहीं बनता हुआ दिखरा है, ठीक है patience रखना पड़ेगा, देन कुछ होगा आपका सीरेस तीनों ही guys transformation, तीनों ही major arcanas आचके हैं उपर वाले line में यह death का, यह fool का, यह guys temperance का ही है, okay so guys, अगर आपको पता हो कि बीज आपने डाल देवाट उसको उगने में time लगेगा, patience रखना पड़ेगा, कि yes, daily पानी देना है वो बड़ा होगा, हना, ऐसे वैसे उसके उपर fool आएंगे, flowers आएंगे so यहां पर वही दिख रहा है, okay triumph, okay two more cards wow, चौथा में जो एकाना आचुका है guys, empress fertility है यहां पर, empress का card है, यह last one is guys, positive moment forward and bottom of the deck hope card है यह and इसको star card भी माना जाता है, okay so star card card and also sun की वेनर्जिस देता हुआ दिख रहे है so of course, आपकी life में guys hope रखने होगी, सब को सही हो जाएगा हर एक चीज time पे होते हुए दिख रही है, आपकी time से पहले अगर आप मांगोगी, कभी-कभी होता है कि भगवान हमें दे देते है वो जीज time से पहले ही but guys, मुझे ऐसा लगए कि आपको patience रखना पड़ेगा ही, ठीक है आपको time पे ही हर एक चीज, हर एक बात आपको तभी पता चलती है जब आपके लिए time best होता है, ठीक है so यहां पे आपके लिए 17 number, 7 number and also 3 number 8 number, 14, 13 5, 4, 0 शुन्या के इनर्जी भी आपके लिए important हो सकते है Lord Shiva की ही energies है शुन्या के energies में जाना हो के so of course fertility यहां पे दिख रही है so fertility guys यहां पे यही दिखा रहे है कि आपके life में pregnancy इस lifetime में guys fertility growth को भी दिखा रहे है pregnancy guys यहां पे of course होगी marriage तो होगी ही तो guys वो भी होगे babies भी होगे आपके ठीक है so यह है कि आपकी life में growth, grow करते हुए दिख रहे हो आप लोग अपनी life में growth ही यहां पे दिख रही है ठीक है आप लोग victory हासिल करते हुए दिख रहे हो new beginnings आप अपनी life में लेकर आना चाहते हो ठीक है अपनी life में ज़्यादा अर्ण करना चाहते हो ऐसा कुछ हो सकता है ठीक है and also patience रखने की जुरुत है यहां पी patience required है and transformation changes आपकी life में होते हुए दिख रहे है transformation होते हुए दिख रहे है आपकी life में and positive movement forward बहुत fast way में आप move करते हुए दिख रहे है अगे बढ़रे हो ठीक है मतलब move करना मतलब कहीं पे transfer हो गया है या फिर ऐसा कुछ ठीक है so उसके accordingly guys so change आता हुए दिख रहे है आपकी life में patience आपको रखना पड़ेगा new beginnings आप manifest करते हुए दिख रहे है new beginnings आपकी life में आएंगी and of course film आपकी life में आता हुए दिखी रहे है थोड़ से passionate भी आपके person हो सकते है आपको लेकर ठीक है so यहाँ पिया love yourself enough to say no to others so दूसरों को no कहना सीखे love करिए इतना आपने आपको ठीक है so दूसरों को no easily कह पाऊ आप लोग so of course demands on your time and energy so of course आपको बोला जड़े अपने time और energy के उपर अपनी demand रखी हो के so यह आपका हक है boundaries sit कर लीजे guys जो person ज़ादा ये boundaries को मतलब पार करने कोशिश कर रहे ठीक है उससे तो बिलकुल ही boundaries बना लीजे ठीक है so यहाँ पे है मात इस lifetime में आपको fairness का सहारा लेना पड़ेगा also justice यहाँ पे justice lover हो आप लोग ठीक है this situation will be handled in a fair and just manner so यह जो situation है ना guys अगर आप लोग fairness के साथ आगे बढ़ रहे हो तो of course आपको कहा जा रहे है यह situation handle की जा रही है in a fair and just manner में okay so last one is don't back down brigade godses है यहाँ पे stand up for what you believe is right so stand up guys for what you believe is right मतलब उसके लिए खड़े रहो मतलब उसके लिए work करते रहो जो भी आपको सही लगता है यह अगर आपकी fight हुए है आपको जो सही लगता है उसको बताओ ठीक है so that आपकी life में वो सब चीज़े आ सके leap of faith रखना start करिये leap of faith आपके लिए important है take a risk and put your heart's true desire into action risk लेना important है guys यहाँ पी अगर आपको लगता है कि यहाँ आपको कोई चीज़ चार्ट करने है आपको तो guys आपको थोड़ सा तो action लेना ही पड़ेगा risk लेना पड़ेगा so leap of faith यहाँ पे बहुत important डिख रहे हैं role play करते हो डिख रहे हैं ठीक है so guys अगर आपको reading पसंद आई हो तो like this reading subscribe with your family and friends and subscribe to my channel bell icon को दबादेना guys and अभी के लिए तने हर महादेव राधी राधी और अगर आपको personal reading book करवाने तो मुझे DM कर सकते हो so bye